Hello students, welcome back to Talent Scout Academy. आज की video में हम TRAIN Part 2 के एडवांस क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। लास्ट video में हमने TRAIN Part 1 में ट्रेन से रिलेटेड कुछ बेसिक क्वेश्चनों को सॉल्व किया जो मोस्टली कॉम्पिटिटिव EXAM में पूछे जाते हैं। अगर आपने इसकी लास्ट video Part 1 नहीं देखी तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाकर आप उस video को भी देख सकते हैं। अब Part 2 में हम इसके कुछ एडवांस क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, स्टेशन ए और बी के बीच 330 किलोमीटर का डिस्टेंस है। एक रेलगाड़ी ए से बी की ओर 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से सुबह 8 बजे चलती है और दूसरी रेलगाड़ी बी से ए की ओर सुबह 9 बजे 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है। तो बताइए ए से चलने वाली गाड़ी बी से कितने समय बाद मिलेगी, बी से चलने वाली गाड़ी ए से कितने समय बाद मिलेगी और दोनों कितने बजे एक दूसरे से मिलेंगे। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया, क्वेश्चन में बोला गया ए और बी के बीच का डिस्टेंस है 330 किलोमीटर का। तो सबसे पहले देखिए यहाँ के इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, यहाँ पे ए लिखिए, यहाँ पे बी, इनके बीच का जो डिस्टेंस है 330 किलोमीटर का है। अब क्वेश्चन में बोला गया कि ए से चलने वाली गाड़ी 60 किलोमीटर आवर की स्पीड से चलती है और सुबह 8 बजे चलती है। तो ए से जो गाड़ी चल रही है उसकी स्पीड है 60 किलोमीटर पर आवर, बी से जो रेलगाड़ी चल रही है उसकी स्पीड है 75 किलोमीटर पर आवर। देखिए स्टेशन ए से जो गाड़ी चल रही है वो सुबह 8 बजे चल रही है और बी से चल रही है जो गाड़ी वो सुबह 9 बजे चल रही है। यानी कि ए से चलने वाली गाड़ी 8 बजे चलती है और बी से चलने वाली गाड़ी 9 बजे चलती है। तो ए से चलने वाली जो गाड़ी है वो एक घंटा पहले ही रवाना हो चुकी है, यानी कि एक घंटा पहले ही चल चुकी है। तो वो एक घंटे प-, एक घंटे जब चली है तो उसने एक घंटे में 60 किलोमीटर का डिस्टेंस तो पहले ही कवर कर लिया। तो एक घंटे में 8 बजे वो यहाँ था और 9 बजे वो यहाँ था। तो एक घंटे पहले उसने 60 किलोमीटर का डिस्टेंस पहले ही कवर कर लिया क्योंकि इसकी स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर है। अब देखिए यहाँ से जब स्टेशन ए से चलने वाली गाड़ी यहाँ पहुँचती है 9 बजे, अब स्टेशन बी से चलने वाली गाड़ी भी 9 बजे चलती है, तो ये दोनों कितने समय के बाद एक दूसरे से मिलेंगे। तो देखिए एक घंटे बाद, एक घंटे बाद, एक घंटे बाद यानी कि ए से चलने वाली गाड़ी के एक घंटे बाद दोनों के बीच डिस्टेंस कितना हो जाएगा, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, 330 किलोमीटर में से आप 60 किलोमीटर को माइनस कर लीजिए, तो दोनों के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा 270 किलोमीटर। ऐसा इसलिए क्योंकि ये 8 बजे ऑलरेडी चल चुकी है एक घंटे पहले, तो एक घंटे तक इसने 60 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लिया। अब 9 बजे ये भी चल रही है और 9 बजे यहाँ पर है, तो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना बचा, 270 किलोमीटर का। यहाँ पे स्पीड देखिए, स्पीड होती है रिलेटिव स्पीड। जब दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में आती है, ये रेलगाड़ी इस तरफ चल रही है, ये इस तरफ चल रही है, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन से आते हैं। तो जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया कि जब दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन से आए तो उनकी रिलेटिव स्पीड प्लस हो जाती है। तो पहले रेलगाड़ी की स्पीड थी 60 किलोमीटर पर आवर, दूसरे रेलगाड़ी की स्पीड थी 75 किलोमीटर पर आवर, तो इनकी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी 135 किलोमीटर पर आवर। अब हमें डिस्टेंस भी मालूम है और इनकी स्पीड भी मालूम है एक घंटे बाद। अब यहाँ पे देखिए टाइम निकालना था हमें कि कितने समय बाद मिलेंगे, तो टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। टाइम बराबर डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस हमारा है 270 और स्पीड कितनी थी इनकी 135। काट दीजिए तो यहाँ पर आ जाएगा 2 घंटे। तो यानी कि 2 घंटे के बाद कितने बजे बोला गया है, तो 9 बजे इसने यहाँ से स्टार्ट किया, 9 बजे यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ से 1 घंटे चलने के बाद ये दोनों रेलगाड़ियाँ 2 घंटे के बाद मिलेंगी। यानी कि ए का समय होगा, ए का समय होगा, ए का समय कितना होगा, क्योंकि एक घंटे ये ऑलरेडी चल चुका और यहाँ 9 बजे के बाद ये एक दूसरे से 2 घंटे के बाद मिलेंगे, तो ए का समय होगा 3 घंटे बाद, ए 3 घंटे के बाद मिलेगा। और जो रेलगाड़ी बी से चल रही है तो बी का समय क्या होगा, क्योंकि ये दोनों रेलगाड़ी 9 बजे के बाद 2 घंटे के बाद मिले तो बी का समय हो जाएगा 2 घंटे। और क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि दोनों कितने बजे मिलेंगे, तो देखिए 9 बजे यहाँ और 9 बजे यहाँ भी है, तो 9 में 2 घंटे जोड़ दीजिए तो 11 बजे, तो दोनों गाड़ियाँ 11 बजे एक दूसरे से मिलेंगी। तो दोनों रेलगाड़ियाँ 11 बजे एक दूसरे से मिलेंगी। या आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 2 घंटे का समय है, 1 घंटा इसने पहले ले लिया और 2 घंटे यहाँ, तो टोटल 3 घंटे, तो 8 में आप 3 जोड़ लिए तो 11, या यहाँ पे 9 में 2 जोड़ लिए तो भी 11, क्योंकि 9 बजे के बाद ये दोनों 2 घंटे के बाद एक दूसरे से मिलेंगे, तो 9 और 2 11 बजे एक दूसरे से मिलेंगे। ए 3 घंटे बाद मिलेगा क्योंकि 1 घंटे पहले चल चुका है, और बी 2 घंटे के बाद मिलेगा। चलिए इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन और करते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है स्टेशन ए और बी के बीच की दूरी 110 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी ए से बी की ओर 40 किलोमीटर पर आवर और दूसरी रेलगाड़ी बी से ए की ओर 2 घंटे पहले ही 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। तो दोनों कितने समय के बाद एक दूसरे से मिलेंगे, दोनों कितने समय के बाद एक दूसरे से मिलेंगे। तो सबसे पहले देखिए इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, ए और बी, दो प्लेटफॉर्म है, दोनों स्टेशन है, इनके बीच का डिस्टेंस है 110 किलोमीटर पर 110 किलोमीटर। एक रेलगाड़ी 40 की स्पीड से ए से रवाना होती है और दूसरी रेलगाड़ी 50 की स्पीड से रवाना होती है, पर दूसरी रेलगाड़ी दो घंटे पहले ही रवाना हो चुकी है, यानी कि ये दो घंटे ऑलरेडी चल चुकी है। तो दो घंटे में 50 की स्पीड से ये 100 किलोमीटर का डिस्टेंस तो पहले ही कवर कर चुकी है, क्योंकि ये दो घंटे पहले चल चुकी है और ये दो घंटे बाद चल रही है, तो दो घंटे में इसने 100 किलोमीटर का डिस्टेंस तो पहले ही कवर कर लिया। अब दोनों दो घंटे के बाद ये यहाँ पहुँच चुकी है और स्टेशन ए वाली रेलगाड़ी अब यहाँ से चलेगी। अब इनके बीच का जो टोटल डिस्टेंस होगा वो केवल 10 किलोमीटर का रह जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो घंटे के बाद, टू आवर लेटर, दो घंटे के बाद जो हमारा डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, 110 में से आप 100 को माइनस कर दीजिए, तो यहाँ पर आ जाएगा 10 किलोमीटर का डिस्टेंस बचेगा, क्योंकि ये दो घंटे पहले ही रवाना हो गई है, दो घंटे में इसने 100 किलोमीटर का डिस्टेंस पहले ही कवर कर लिया। अब इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा केवल 10 किलोमीटर का होगा। टाइम कितना होगा यहाँ पर, टाइम देखिए, टाइम होता है जब दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में आती है तो उनकी रिलेटिव स्पीड प्लस हो जाती है, यानी कि उनकी स्पीड प्लस हो जाएगी। तो पहले की स्पीड 40 थी, दूसरे की स्पीड थी 50, तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगी 90 किलोमीटर पर आवर। तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगी इसकी 90 किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पे देखिए हमें डिस्टेंस भी मालूम है और हमें टाइम भी मालूम है, डिस्टेंस भी मालूम है और सॉरी स्पीड भी मालूम है। डिस्टेंस हमारा 10 किलोमीटर, स्पीड हमारे यहाँ पे 90 किलोमीटर। तो इसने बोला कितने समय बाद, तो यहाँ पे आप टाइम का फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए। टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। टाइम बराबर डिस्टेंस कितना है 10 किलोमीटर का, स्पीड थी 90 किलोमीटर पर आवर। अब इसको काटेंगे वन, तो वन अपॉन में नाइन आवर बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे, वन अपॉन में नाइन आवर बाद। तो सब इसको आप मिनट में कन्वर्ट कर लीजिए, ये आर में है तो उसको आप मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो साठ से इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, सॉल्व करेंगे तीन और ये बीस, तो बीस बटे में तीन मिनट के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे। इसको अगर आगे सॉल्व करते हैं तो छः दो सही दो बटा तीन, छः सही दो बटा तीन मिनट के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन में सिर्फ ये पूछा गया था कितने समय के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे, तो आंसर हमारा आएगा छः सही दो बटा तीन मिनट के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे। अगर इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता कि ए कितने समय बाद मिलेगा और बी कितने समय बाद मिलेगा, तो यहाँ पे देखिए ए कितने समय बाद मिलेगा, ए मिलेगा क्योंकि इन्होंने अब यहाँ से चलना स्टार्ट किया तो ए मिलेगा छः सही दो बटा तीन मिनट के बाद। और अगर बी से पूछा जाता कि बी कितने समय के बाद मिलेंगे तो बी मिलेगा दो घंटे छः सही दो बटा तीन मिनट के बाद।
चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक व्यक्ति को 8 सेकंड में पार कर जाती है। एक रेलगाड़ी 240 मीटर लंबी है और वो एक व्यक्ति को 8 सेकंड में क्रॉस कर जाता है। अपोजिट डायरेक्शन से आ रही सेम लेंथ की रेलगाड़ी, लेंथ उसकी सेम है 240, वो 6 सेकंड में क्रॉस कर जाती है। तो दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड क्या है? यानी कि एक रेलगाड़ी है वो एक व्यक्ति को तो 8 सेकंड में क्रॉस कर जाती है, जबकि अपोजिट डायरेक्शन से उसी लेंथ की रेलगाड़ी आ रही है उसे 6 सेकंड में क्रॉस कर जाती है। तो हमें ये बताना कि दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड कितनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, पहली रेलगाड़ी की जो लेंथ है वो 240 मीटर है और वो क्योंकि एक व्यक्ति को 8 सेकंड में क्रॉस कर रहा है। तो सबसे पहले हम पहली रेलगाड़ी की स्पीड देखते हैं कि पहली रेलगाड़ी की स्पीड कितनी है। पहली रेलगाड़ी को आप ए भी मान सकते हैं। मान लीजिए ए की स्पीड कितनी है, तो पहली रेलगाड़ी को अगर हम ए मानते हैं तो ए की स्पीड, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। रेलगाड़ी की जो लेंथ होती है वही डिस्टेंस होता है। डिस्टेंस कितना है 240 और टाइम कितना है यहाँ पे 8 सेकंड। तो ये मीटर सेकंड में आ जाएगा, आठ तिया चौबीस मीटर पर सेकंड। यानी कि रेलगाड़ी ए की स्पीड जो 240 मीटर लंबी थी और 8 सेकंड में एक व्यक्ति को क्रॉस कर रही थी, उसकी स्पीड थी 240 बटे में 8 यानी कि 30 मीटर पर सेकंड। ये तो हमारी ए की स्पीड आ गई। अब हमें निकालनी है बी की स्पीड। अब देखिए दो रेलगाड़ियां अपोजिट डायरेक्शन से आती है, पहली रेलगाड़ी इस तरफ से आ रही है और दूसरी रेलगाड़ी इस तरफ से आ रही है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं। अपोजिट डायरेक्शन में जो इनकी स्पीड होगी वो पहले तो प्लस हो जाएगी। तो देखिए रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, रिलेटिव स्पीड हो जाएगी, पहली रेलगाड़ी की स्पीड थी 30 और दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड को हम मान लेते हैं एक्स। जो दूसरी रेलगाड़ी आ रही थी उसकी स्पीड को हम एक्स मान लेते हैं। तो जब दो रेलगाड़ियां अपोजिट डायरेक्शन से आती है तो हमेशा उनकी जो स्पीड होती है जिसको हम रिलेटिव स्पीड कहते हैं वो दोनों आपस में जुड़ जाते हैं। तो पहले रेलगाड़ी की स्पीड 30 आई और दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड को हमने एक्स मान लिया। अब देखिए स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस कितना हो जाएगा, क्योंकि दोनों रेलगाड़ियां एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, पहली रेलगाड़ी की लेंथ प्लस में दूसरी रेलगाड़ी की लेंथ। तो यहाँ पे डिस्टेंस आ गया हमारा 480 मीटर का, तो डिस्टेंस हमारा आ गया 480 मीटर का। अब देखिए हमें हमारे पास स्पीड भी है, ये डिस्टेंस भी है और टाइम कितना था, ये दोनों रेलगाड़ियां एक दूसरे को 6 सेकंड में क्रॉस कर रही है। अब हमारे पास यहाँ पे टाइम भी है। अब आप यहाँ पे टाइम का फॉर्मूला लगाना, टाइम का लगा लीजिए, डिस्टेंस का लगाना डिस्टेंस का लगा लीजिए, स्पीड का लगाना स्पीड का। तो हमें पता है कि स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। हमारी स्पीड कितनी थी, 30 प्लस में एक्स, तो यहाँ पे आप लिखिए 30 प्लस में एक्स। डिस्टेंस कितना था 480, टाइम कितना था यहाँ पे 6, तो हमारा यहाँ आ जाएगा 30 प्लस में x इक्वल टू, आप इसको काटिए छः अट्ठे अड़तालीस, यानी कि यहाँ पे आ गया 80 मीटर। X कितना आ जाएगा यहाँ पे, 80 में से 30 को माइनस कर दिए 50 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से पहली रेलगाड़ी की स्पीड तो 30 मीटर पर सेकंड आ गई और दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड आएगी 50 मीटर पर सेकंड। देखिए बेसिक क्वेश्चन है वैसे तो ये, इसने कहा पहली रेलगाड़ी 240 किलोमीटर 240 मीटर लंबी है तो वो 8 सेकंड में एक व्यक्ति को क्रॉस कर जाती है। तो अगर वो खंबे को क्रॉस कर रही है, पोल को या किसी व्यक्ति को, तो उसके डिस्टेंस को हम जीरो मान लेते हैं क्योंकि रेलगाड़ी स्वयं अपने को क्रॉस करेगी। तो ए की स्पीड कितनी हो जाएगी 240 बटे में 8, यानी कि 30 मीटर सेकंड। दो रेलगाड़ियां जब अपोजिट डायरेक्शन में आती है तो उनकी जो स्पीड होती है वो प्लस हो जाती है। तो पहले रेलगाड़ी की स्पीड तो 30 थी पर दूसरे की हमने एक्स मान ली। डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस दोनों रेलगाड़ियों की जो लेंथ होगी आप उसको जोड़ लीजिए, वो हमारा डिस्टेंस आ जाएगा। डिस्टेंस कितना आ गया 480 मीटर। और कितने समय में एक दूसरे क्रॉस कर रही हैं, 6 सेकंड में। तो यहाँ पे speed equal to distance upon में टाइम, आप सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा 50 मीटर पर सेकंड दूसरी रेलगाड़ी की स्पीड। अगर इसे किलोमीटर पर आवर में पूछा जाए तो आप इन दोनों को, इसको अट्ठारह बटे में पाँच और इसको भी अट्ठारह बटे में पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो किलोमीटर पर आवर स्पीड इसकी आ जाएगी। चलिए नेक्स्ट करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है दो ट्रेन P और Q स्टेशन A और B से एक दूसरे की ओर चलती हैं, यानी कि दो ट्रेनें P और Q, P स्टेशन A से और Q स्टेशन B से एक दूसरे की ओर चलते हैं और रास्ते में मिलने के बाद P 16 घंटे के बाद स्टेशन B पर और Q 9 घंटे के बाद स्टेशन A पर पहुंच जाता है। यदि P की स्पीड 24 किलोमीटर पर आवर हो तो Q की स्पीड हमें निकालनी है। क्वेश्चन में यह बोला गया है कि मान लीजिए ये दो स्टेशन है A और B, यहाँ से ट्रेन P क्यू पी रवाना होती है और यहाँ से Q रवाना होती है। P स्टेशन A से रवाना होती है B की ओर और Q B से रवाना होती है A की ओर। मान लीजिए कहीं पे मिलते हैं, ये एक समय बाद यहाँ मिलते हैं। मान लीजिए मिलने के बाद, रास्ते में मिलने के बाद P स्टेशन ए बी पर 16 घंटे पहुंचता है। जब यहाँ से ये मिल जाते हैं तो P को B तक पहुंचने में 16 घंटे का समय लगता है और इसी तरीके से Q को A तक पहुंचने में मिलने के बाद 9 घंटे का समय लगता है। इसमें से P की स्पीड दे रखी है 24 किलोमीटर पर आवर, इसकी स्पीड हमें गिवन है तो हमें Q की स्पीड निकालनी है। तो देखिए इस टाइप का सवाल कभी भी है कि दो ट्रेन एक दूसरे की ओर चल रही हैं और मिलने के बाद वो डिफरेंट डिफरेंट टाइम में अपने अपने स्टेशन में पहुंच जाती है और एक की स्पीड गिवन है दूसरे की स्पीड गिवन ना हो, तो ऐसी सिचुएशन में हमें P की Q की स्पीड निकालनी है। तो सबसे पहले आप लिखिए P की स्पीड जो गिवन है, P की स्पीड अपॉन में Q की स्पीड इक्वल में P की स्पीड अपॉन में Q की स्पीड। इसके बाद यहाँ पे Q का टाइम देखिए, और पी का टाइम, यानी कि पी की स्पीड कितनी थी अपॉन में क्यू की स्पीड कितनी थी, इनकी स्पीड का Ratio इक्वल टू क्यू के टाइम और पी के टाइम का Ratio, इसको आप रूट में डाल दीजिए। तो इस तरीके से इस ट्रिक के द्वारा भी इस प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व किया जा सकता है। देखिए पी की स्पीड कितनी थी, पी की स्पीड थी 24 किलोमीटर पर आवर, क्यू की स्पीड हमें निकालनी थी, आप इसको एक्स मान लीजिए। क्यू का टाइम कितना मेंशन किया हुआ, क्यू का टाइम था 16 घंटे, सॉरी 9 घंटे, तो क्यू का टाइम 9 घंटे और पी का टाइम था हमारा 16 घंटे। आप इसको सॉल्व करेंगे तो 24 अपॉन में एक्स, 9 का 3 और 16 का हो जाएगा यहाँ पे 4। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो इसकी मल्टीप्लाई इससे और इसकी मल्टीप्लाई इससे, यानी कि in short x equal to क्या आ जाएगा 24 इंटू फोर अपॉन में 3। आप इसकी इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए और अपॉन में 3 को ले आइए तो x कितना आ गया यहाँ पे तीन अट्ठे चौबीस, आठ चौक बत्तीस, तो उसकी स्पीड हो जाएगी 32 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे क्यू की स्पीड आ गई 32 किलोमीटर पर आवर। तो इस तरीके से इस क्वेश्चनों को में जब भी पूछा जाए इस टाइप का क्वेश्चन, तो आप इस ट्रिक को अप्लाई कीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। सबसे पहले P की स्पीड, Q की स्पीड, जिसकी स्पीड निकालनी है आप उसको अपॉन में लिखेंगे, इक्वल टू में जिसका टाइम, जिसकी स्पीड निकालनी है उसका टाइम अपॉन में जिसकी स्पीड गिवन है उसका टाइम। आप इसको रूट में डाल दीजिए, सॉल्व कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, ये कह रहा है एक रेलगाड़ी और एक प्लेटफॉर्म की लंबाइयाँ बराबर है। यदि रेलगाड़ी एक मिनट में 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से प्लेटफॉर्म को पार कर जाती है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई बतानी है। क्वेश्चन में बोला गया रेलगाड़ी की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई बराबर है। तो मान लीजिए प्लेटफॉर्म की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई को हम एक्स मीटर मान लेते हैं, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी एक्स मीटर होगी। देखिए रेलगाड़ी और प्लेटफॉर्म दोनों की लंबाई हमेशा मीटर में होती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई एक्स मीटर तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी एक्स मीटर। जब भी कोई रेलगाड़ी किसी टनल को क्रॉस कर जाए, किसी ब्रिज को क्रॉस कर जाए या फिर किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करती है, तो उन दोनों की जो लेंथ होती है उनका सम हमेशा डिस्टेंस होता है। तो यहाँ पे रेलगाड़ी की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई, इन दोनों को आप जोड़ दीजिए तो टोटल डिस्टेंस हमारा आ जाएगा टू एक्स मीटर। अब रेलगाड़ी की जो स्पीड है वो 90 किलोमीटर पर आवर है और डिस्टेंस हमारा मीटर में है, तो इसको, इसकी स्पीड को हमें मीटर सेकंड में भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्पीड कितनी है, देखिए स्पीड है 90 किलोमीटर पर आवर। इसको मीटर सेकंड में चेंज करना है, तो किलोमीटर को मीटर सेकंड में चेंज करने के लिए इसको पाँच बटे में अट्ठारह से इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हमारा आ जाएगा मीटर सेकंड। तो इस तरीके से स्पीड हमारी आ गई अट्ठारह पंजे नब्बे, पच्चीस मीटर पर सेकंड। तो डिस्टेंस मीटर में, तो स्पीड भी मीटर में होनी चाहिए, और रेलगाड़ी की स्पीड मीटर सेकंड होती है, तो यहाँ पे रेलगाड़ी की स्पीड मीटर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया गया। अब टाइम देखिए, यहाँ पे टाइम कितना है, टाइम है यहाँ पर एक मिनट का और स्पीड है मीटर सेकंड में, तो आप इसको सेकंड में कन्वर्ट कर दीजिए तो एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, ये हमारा आ गया सेकंड। तो सबकी यूनिट एक जैसी हो गई। हमें निकालना था कि प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, यानी कि एक तरीके से हमें डिस्टेंस ही निकालना था। तो देखिए डिस्टेंस बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इनटू टाइम। तो डिस्टेंस बराबर स्पीड कितनी थी, स्पीड थी हमारी 25 और टाइम था यहाँ पे 60 का। 25 की 60 से मल्टीप्लाई कर दिए, जीरो छः पंजे तीस, छः दूनी बारह, तेरह और एक चौदह, छः दूनी बारह और दो पंद्रह, तो पंद्रह सौ मीटर का डिस्टेंस हमारा आ गया। पर जो हमारा डिस्टेंस था वो तो था टू एक्स, डिस्टेंस तो टू एक्स था, तो डिस्टेंस कितना है यहाँ पे पंद्रह सौ और यहाँ पे टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी पंद्रह सौ बटे में दो, सात सौ पचास मीटर। तो 750 मीटर एक्स आया और एक्स क्या था, रेलगाड़ी की लंबाई, और वही हमारी प्लेटफॉर्म की लंबाई भी होगी। तो प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी आएगी, 750 मीटर। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे डिस्टेंस ना देखना है, डिस्टेंस हमने एक्स माना तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी एक्स मीटर में होगी। स्पीड किलोमीटर पर आवर में है और डिस्टेंस मीटर में, इसलिए इसकी स्पीड को मीटर सेकंड में पहले कन्वर्ट किया गया। टाइम लिया इसने वन मिनट का, तो मिनट को भी आप सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए। अब डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाइए, स्पीड इंटू टाइम, तो डिस्टेंस हमारा आ गया पंद्रह सौ, और ये जो डिस्टेंस किसके इक्वल था, टू एक्स के, तो डिस्टेंस टू एक्स के इक्वल था, पंद्रह सौ बराबर दो एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ गई सात सौ पचास, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी सात सौ पचास होगी और रेलगाड़ी की लंबाई भी सात सौ पचास होगी। इस क्वेश्चन में देखिए ये कह रहा है एक रेलगाड़ी पचास किलोमीटर चलने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, इस कारण उसकी स्पीड पहले वाली स्पीड की तीन बटा चार गुनी हो जाती है, यानी कि जो उसकी ओरिजिनल स्पीड थी वो अपने ओरिजिनल स्पीड का थ्री अपॉन में फोर टाइम से चलता है, और इस कारण उसे अपने स्टेशन पर पहुंचने में पैंतीस मिनट लेट हो जाता है, अपने स्टेशन पहुंचने में उसको पैंतीस मिनट ज़्यादा लगते हैं। यही एक्सीडेंट उस स्थान से चौबीस किलोमीटर आगे चलकर होती तो गाड़ी स्टेशन पर पच्चीस मिनट देरी से पहुंचती। तो गाड़ी की स्पीड बतानी है और गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी निकालनी है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, मान लीजिए ये स्टेशन ए और बी है, ये स्टेशन ए और बी है, कह रहा है कि एक गाड़ी, रेलगाड़ी 50 किलोमीटर चलने के बाद, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक 50 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ये सी मान लेते हैं, तो 50 किलोमीटर चलने के बाद वो यहाँ पर दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। तो यहाँ पे इसकी दुर्घटनाग्रस्त हो गई और दुर्घटनाग्रस्त होने के कारण अब वो अपनी स्पीड तीन बटा चार, एक्चुअल स्पीड का तीन बटा चार गुना से वो चल रहा है। यानी कि मान लीजिए कि यहाँ से लेके यहाँ तक तो वो एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा था, यहाँ से लेके यहाँ तक तो एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा था, पर यहाँ से अब वो यहाँ तक थ्री अपॉन में फोर एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अब वो जा रहा है, क्योंकि एक्सीडेंट हो गया। और ऐसा करने पे उसको 35 मिनट ज़्यादा समय लगता है, तो यहाँ पे उसको 35 मिनट का ज़्यादा समय और लग गया यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में। अगले में बोल रहा है कि अगर यही एक्सीडेंट उस स्थान से, यानी कि इस स्थान से 24 किलोमीटर आगे हुआ होता, तो सी के बाद मान लीजिए यहाँ पे डी है और एक्सीडेंट यहाँ ना होकर यहाँ पर हुआ होता और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो है 24 किलोमीटर, तो सी की जगह अगर डी पर हुआ होता तो अब उसे पहुँचने में 25 मिनट का अधिक समय और लगता, यानी कि अब उसको 25 मिनट का समय और ज़्यादा लगता। यानी कि अगर वो सी पर एक्सीडेंट होता तो 35 मिनट का समय लगता ज़्यादा, और अगर ये 24 किलोमीटर आगे यानी कि डी पर होता तो उसको पहुँचने में अब 25 मिनट ज़्यादा लगते। तो हमें निकालनी है गाड़ी की स्पीड कितनी है और ये गाड़ी ए से लेके बी तक कितने डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया है। तो अब देखिए इस क्वेश्चन में सबसे पहले यहाँ पे ये देखिए कि 24 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने में जब वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से यहाँ से यहाँ तक आ रहा है, और क्योंकि मान लीजिए अगर डी पर होता तो ए से लेके डी तक वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से ही आता, और डी के बाद वो अपना थ्री अपॉन में फोर एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो जाता, और सी पर होता तो थ्री अपॉन में फोर एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाता। तो हमें सिर्फ 24 किलोमीटर का ही ध्यान रखना है कि 24 किलोमीटर में यहाँ पे 10 मिनट का अंतर आ रहा है। अगर वो ए से लेकर डी तक अपनी स्पीड से जाता है और फिर डी से लेकर बी तक वो तीन बटा चार एक्स की स्पीड से जाता है तो 10 मिनट का समय ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पर हम टाइम का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे लेट कर लीजिए, लेट ओरिजिनल स्पीड मान लीजिए, ओरिजिनल स्पीड, ओरिजिनल स्पीड हम मान लेते हैं यहाँ पे एक्स किलोमीटर पर आवर। तो हमने ओरिजिनल स्पीड यहाँ पे एक्स किलोमीटर पर आवर मान ली। अब उसके बाद जो न्यू स्पीड है उसकी, क्योंकि स्पीड चेंज हो गई थी बाद में एक्सीडेंट होने के कारण, तो नई स्पीड इसकी कितनी हो जाएगी, तीन बटा चार अपनी ओरिजिनल स्पीड की।
तो ए से डी तक तो वो एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाएगा अगर बाद में एक्सीडेंट होता है तो, और डी से लेके बी तक वो थ्री अपॉन में फोर एक्स किलोमीटर की स्पीड से वो जाएगा। डिस्टेंस देखिए यहाँ पे हमें किसको मेंशन करना है, केवल 24 किलोमीटर, क्योंकि जो एक्सीडेंट या तो पहले या बाद में की कंडीशन बता रहा है, तो डिस्टेंस यहाँ पर हम 24 किलोमीटर लेते हैं। और टाइम का अंतर कितना आ जाएगा यहाँ पे, टाइम का अंतर देखिए पहले 35 मिनट लेट पहुंच रहा है, बाद में 25 मिनट लेट लेट पहुंच रहा है, यानी कि 35 में से 25 घटा करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 10 मिनट का टाइम का यहाँ पे अंतर है। अब देखिए आप टाइम का फॉर्मूला लगाइए, क्योंकि अंतर है तो टाइम का फॉर्मूला, टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितना था 24 किलोमीटर, तो डिस्टेंस था 24 किलोमीटर। जब डिस्टेंस 24 किलोमीटर था तो उसकी स्पीड कितनी थी, तीन बटा चार एक्स, यहाँ लिखेंगे थ्री अपॉन फोर एक्स। ये तो तब था जब एक्सीडेंट हो गया, और मान लीजिए एक्सीडेंट नहीं होता तब उसका टाइम कितना होता, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड 24 अपॉन में एक्स। यानी कि हम यहाँ पे अंतर निकाल रहे हैं, अंतर ये निकाल रहे हैं कि एक्सीडेंट होने पे उसको कितना समय लगा पहुँचने में और एक्सीडेंट अगर नहीं होता तो कितना समय लगा, इन दोनों का डिफरेंस ही 10 मिनट का आ रहा है। तो देखिए सबसे पहले डिस्टेंस अपॉन में टाइम, एक्सीडेंट होने के बाद जो उसकी स्पीड थी ये थी, फिर माइनस डिस्टेंस 24 किलोमीटर, अगर एक्सीडेंट नहीं होता तो उसकी स्पीड एक्स थी, इन दोनों का डिफरेंस कितने मिनट का था, 10 मिनट का था, तो यहाँ पे हम 10 मिनट लिखेंगे। पर देखिए ये आर में है, किलोमीटर पर आर, तो यहाँ पे समय जो आएगा वो आर में आएगा, यानी कि घंटे में आएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए किलोमीटर पर आर है, किलोमीटर पर आर है, तो आप इसको भी घंटे में चेंज कीजिए। तो 10 मिनट को आप घंटे में चेंज करेंगे तो आर में चेंज करेंगे तो 60 से इसको डिवाइड कर दीजिए। अब इसको सॉल्व कीजिए, देखिए इसको सॉल्व करेंगे, 3 से इसको काटेंगे, तीन एकम तीन और तीन अट्ठे चौबीस, तो ये जगह वन अपॉन में थ्री, फोर ऊपर जाएगा तो ये आ जाएगा थर्टी टू अपॉन में एक्स माइनस ट्वेंटी फोर अपॉन में एक्स इक्वल टू वन अपॉन में सिक्स। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, बत्तीस में से चौबीस गए तो आठ बटे में एक्स और वन अपॉन में सिक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, एक्स बराबर फोर्टी एट किलोमीटर। अब यहाँ पे देखिए एक्स क्या माना था हमने, एक्स माना था उसकी ओरिजिनल स्पीड, तो उसकी ओरिजिनल स्पीड कितनी आ जाएगी, तो उसकी स्पीड आ गई यहाँ पर, तो यहाँ पे देखिए स्पीड आ गई यहाँ पर, स्पीड आएगी 48 किलोमीटर पर आवर। एक चीज़ तो निकल गई। अब इसने क्वेश्चन में क्या पूछा था, और गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी यानी कि ए से लेकर बी तक का डिस्टेंस भी हमें निकालना है। अब देखिए डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस कैसे निकलेगा, यहाँ पे टोटल डिस्टेंस।
सबसे पहले यहाँ पे देखिए 50 किलोमीटर तो ऑलरेडी चल चुकी थी, 50 किलोमीटर वो ऑलरेडी चल चुकी थी। इसके बाद ही एक्सीडेंट हुआ और अपनी स्पीड में इसने कमी कर ली। तो 50 किलोमीटर प्लस में यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस निकालने के लिए देखिए 24 किलोमीटर है और इसको कितना समय लगा था फालतू 35, तो 24 की आप 35 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, प्लस में 24 की मल्टीप्लाई कर दीजिए 35 से। और इसके बाद इसमें टाइम का डिफरेंस कितने का था, टाइम का डिफरेंस था यहाँ पे 10 का, तो 10 से इसको आप डिवाइड कर दीजिए। कहने का मतलब यह है कि कभी भी अगर डिस्टेंस पूछा जाए तो जहाँ तक रेलगाड़ी जा चुकी है वो डिस्टेंस ले लीजिए, प्लस में एक्सीडेंट जहाँ होना था और एक्चुअल में जहाँ करना है इन दोनों का डिफरेंस, 24 किलोमीटर का डिफरेंस बताया गया कि 24 किलोमीटर आगे हुई होती तो, तो 24 किलोमीटर, तो 24 किलोमीटर पहले कितना टाइम था 35, तो 24 की 35 से मल्टीप्लाई कीजिए और डिवाइड कर दीजिए इनके टाइम के डिफरेंस से। तो टाइम के डिफरेंस से इसको डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर आ गया यहाँ पे 50 प्लस में, अब आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे पाँच चौक बीस से काटना चाहे काट लीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, दो एकम दो और ये बारह, पाँच सत्ते पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, दो एकम दो और यहाँ पे आ जाएगा बारह, बारह सत्ते चौरासी, आठ और पाँच तेरह, एक सौ चौंतीस किलोमीटर। तो उनके बीच एक सौ चौंतीस किलोमीटर का डिफरेंस था स्टेशन ए से लेकर स्टेशन बी तक। तो ये इस प्रकार के जो क्वेश्चन है मोस्टली CGL टाइप में पूछे जाते हैं, टीयर वन, टीयर टू और टीयर थ्री। तो क्वेश्चन देखिए ध्यान से देखिए, इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि 50 किलोमीटर के बाद गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, तो 50 किलोमीटर तो चली, कह रहा है 50 किलोमीटर के बाद वो अपनी स्पीड कम कर देता है, यानी कि तीन बटा चार गुना हो जाता, तो उसकी स्पीड होगी थ्री अपॉन में फोर एक्स। अब उसको लगता है 35 मिनट ज़्यादा, तो आप 35 मिनट लिख लीजिए। कह रहा है यही एक्सीडेंट 24 किलोमीटर आगे हुआ होता, तो आप यहाँ पे डी पॉइंट मान लीजिए, तो उसको पहुँचने 25 मिनट का समय अलग से लगता, तो 25 मिनट ज़्यादा लगते। अब आप देखिए यहाँ पे original speed x, speed change हुई तीन बटा चार एक्स, इस अब डिफरेंस कितना था डिस्टेंस का 24 किलोमीटर का, 24 किलोमीटर का डिस्टेंस आ गया, टाइम का डिफरेंस कितना था 10 मिनट का। तो यहाँ पे आप टाइम का फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड एक्सीडेंट हो गई थी, और माइनस में डिस्टेंस बिना एक्सीडेंट की स्पीड ये ले लीजिए, और इन दोनों में 10 मिनट का अंतर था, इसको हमने आर में चेंज कर लिया। सॉल्व करेंगे एक्स की वैल्यू आ जाएगी, फिर डिस्टेंस पूछा जाए तो 50, 24 गुना में 30, 35 और टाइम का डिफरेंस, आपका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार का एक क्वेश्चन और करते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए ये कह रहा है एक रेलगाड़ी 50 किलोमीटर चलने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, इस कारण उसकी स्पीड अपनी ओरिजिनल स्पीड की तीन बटा पाँच गुनी हो जाती है और वह तीन घंटे लेट पहुंचती है।
यदि एक्सीडेंट 50 किलोमीटर आगे होता, वही एक्सीडेंट अगर 50 किलोमीटर आगे हुआ होता तो वो दो घंटे लेट पहुंचती है। दूरी और स्पीड निकालनी है कि दूरी और स्पीड, रेलगाड़ी की स्पीड कितनी थी और उनकी उसने कितनी दूरी तय की, यानी कि डिस्टेंस उसने कितना कवर किया। तो क्वेश्चन बिल्कुल लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह ही है। इसमें देखिए क्या बोल रहा है, मान लीजिए ये हमारे पास ए और बी दो स्टेशन है, ए से चलती है और 50 किलोमीटर के बाद वो दुर्घटनाग्रस्त होगी। तो मान लीजिए 50 किलोमीटर यहाँ पर है, यहाँ पर उसका एक्सीडेंट हो गया, तो 50 किलोमीटर तो वो गई, जहाँ पे उसकी स्पीड थी एक्स किलोमीटर पर आवर। एक्सीडेंट होने के बाद अब उसकी जो स्पीड बन जाती है वो हो जाती है उसकी स्पीड तीन बटा पाँच गुनी, यानी कि थ्री अपॉन फाइव टाइम्स। अब यहाँ पे उसकी स्पीड थ्री अपॉन में फाइव टाइम्स है और जिस कारण वो तीन घंटे लेट पहुँचती है, तो वो तीन घंटे लेट पहुँच रही है। अब देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर यही एक्सीडेंट इससे 50 किलोमीटर आगे हुआ होता, यहाँ ना होके 50 किलोमीटर आगे, यहाँ मान लीजिए डी है, यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ होता डी पर, तो यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस कितना है, 50 किलोमीटर का। तो सी की जगह अगर डी पर हुआ होता तो उसको पहुँचने में दो घंटे का समय लगता है। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है रेलगाड़ी की स्पीड कितनी है और उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो सबसे पहले आप इसकी ओरिजिनल स्पीड मानेंगे। ओरिजिनल स्पीड आपकी एक्स किलोमीटर पर आवर है। टाइम दूसरी स्पीड इसकी कितनी है, थ्री अपॉन में फाइव एक्स है। डिफरेंस कितने किलोमीटर का था यहाँ पे, 50 किलोमीटर का डिफरेंस था पहले एक्सीडेंट और बाद में अगर होता तब, तो उनमें 50 किलोमीटर का डिफरेंस था। टाइम का डिफरेंस कितना है यहाँ पे, एक घंटे का। आप लिखना चाहे लिख सकते हैं या डायरेक्ट भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर लिखेंगे तो ऐसे लिखिए, लेट ओरिजिनल स्पीड, इसकी ओरिजिनल स्पीड को आप मान लीजिए एक्स किलोमीटर पर आवर। उसकी जो नई स्पीड होगी एक्सीडेंट के बाद, नई स्पीड हो जाएगी थ्री अपॉन में फाइव एक्स किलोमीटर पर आवर। उसके बाद टाइम का डिफरेंस देखिए, टाइम का डिफरेंस कितना है यहाँ पे, तीन में से दो, तीन घंटे, फिर बाद में दो घंटे, तो यहाँ पे टाइम का डिफरेंस एक घंटे का है। और डिस्टेंस कितना था, डिस्टेंस यहाँ पर, और डिस्टेंस देखिए डिस्टेंस कितना था, डिस्टेंस यहाँ पर था पचास किलोमीटर का। तो डिस्टेंस हमारा यहाँ पे पचास किलोमीटर था, क्योंकि गाड़ी पचास किलोमीटर आगे एक्सीडेंट होती तो की कंडीशन है। अब हमें क्या करना है, टाइम का फॉर्मूला अप्लाई करना है। टाइम बराबर क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए टाइम बराबर क्या होगा, अगर हम टाइम का फॉर्मूला लगाते हैं तो टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। अब देखिए डिस्टेंस कितना है, सबसे पहले यहाँ पे देखिए डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है यहाँ पचास किलोमीटर, तो जब उसका एक्सीडेंट हुआ था, डिस्टेंस यहाँ पे 50 किलोमीटर है, जब उसका एक्सीडेंट हुआ तो उसकी स्पीड कितनी थी, तीन बटा पाँच एक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे तीन बटा पाँच एक्स, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, डिफरेंस है दस, एक घंटे का डिफरेंस है तो डिफरेंस मीन्स होता है माइनस। स्पीड पहले कितनी थी इसकी, पचास, सॉरी डिस्टेंस कितना था 50 किलोमीटर, और अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से चलती तो टाइम इसको ये लगता। एक्सीडेंट होने से पहले टाइम ये, एक्सीडेंट होने के बाद टाइम ये लगता है, और एक्सीडेंट होने से पहले टाइम ये लगता है, यानी कि अपनी ओरिजिनल स्पीड से टाइम उसको ये लगता और उसकी स्पीड कम होने पे टाइम ये लगता। इन दोनों में कितने घंटे का अंतर था, यहाँ पर एक घंटे का अंतर था। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, इसको आप सॉल्व करेंगे यहाँ पे पाँच तीन से इसको काट, तीन से तो कटेगा नहीं, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, पाँच पंजे पच्चीस, दो सौ पचास बटे में तीन एक्स और पचास बटे में एक्स बराबर में यहाँ पे एक। अब इसको सॉल्व कीजिए, इसको सॉल्व करेंगे, एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे तीन एक्स आएगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे कीजिए, इससे करेंगे तो यहाँ पे दो सौ पचास, इससे करेंगे तो एक सौ पचास बराबर में एक, यहाँ पर आ जाएगा हंड्रेड अपॉन में थ्री एक्स बराबर में वन। आप इसको सॉल्व कीजिए, अब इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे तो three x equal to hundred और x equal to hundred upon में थ्री, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा थर्टी थ्री वन अपॉन में थ्री किलोमीटर पर आवर। तो उसकी स्पीड ये आ गई, रेलगाड़ी की स्पीड थी थर्टी थ्री वन अपॉन में थ्री किलोमीटर पर आवर। अब हमें डिस्टेंस निकालना है कि उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो देखिए डिस्टेंस यानी कि इसकी अब दूरी निकालनी थी, तो डिस्टेंस के लिए देखिए क्या बोला गया क्वेश्चन में था कि 50 किलोमीटर तो वो ऑलरेडी चल चुकी है, तो आप पहले 50 लिखिए, प्लस में 50 किलोमीटर चलने के बाद डिफरेंस कितना था 50 किलोमीटर का कि आगे वो 50 किलोमीटर पहले या बाद में एक्सीडेंट होता तो क्या होता, 50 किलोमीटर पहले होता तो तीन घंटे ज़्यादा चल रही है, तो इसकी इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए, 50 गुना में तीन, 50 गुना में तीन अपॉन में टाइम का डिफरेंस, टाइम का डिफरेंस कितना है यहाँ पे एक का, तो एक से इसको डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ आ गया 50 प्लस में 150 यानी कि 200 किलोमीटर, तो डिस्टेंस था यहाँ पे 200 किलोमीटर है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन CGL में या फिर क्लर्क ग्रेड में आता है। इस क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस करेंगे तो क्वेश्चन जल्दी समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए ये कह रहा है चलने के तीन घंटे के बाद रेलगाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है।
जिसके कारण उसे एक घंटा रुकना पड़ता है। यानी कि रेलगाड़ी चली और तीन घंटे बाद उसका एक्सीडेंट हो गया, जिसके कारण उसे एक घंटा और रुकना पड़ा। उसके बाद वह गाड़ी अपनी ओरिजिनल स्पीड के 75 परसेंट की स्पीड से चलती है। एक्सीडेंट के बाद गाड़ी की जो स्पीड थी अपनी ओरिजिनल गाड़ी की 75 परसेंट रह जाती है और वो स्टेशन पर चार घंटे लेट पहुंचती है, तो उसको स्टेशन में पहुंचने में चार घंटा ज़्यादा लगा। यही एक्सीडेंट अगर 150 किलोमीटर आगे होता तो उसको साढ़े तीन घंटे का समय ज़्यादा लगता, पहले उसको चार घंटे का लग रहा था। अगर एक्सीडेंट 150 किलोमीटर आगे होता तो उसको लेट साढ़े तीन घंटे की देरी और हो जाती। तो यात्रा की दूरी यानी कि डिस्टेंस निकालना और स्पीड निकालना है। क्वेश्चन सेम लास्ट क्वेश्चन की तरह ही है, पर थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस है। यहाँ पहले वाले क्वेश्चन में दिया गया था कि इतने किलोमीटर के बाद एक्सीडेंट हो गया, इसमें दिया हुआ तीन घंटे के बाद एक्सीडेंट हुआ है। क्वेश्चन सेम है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये मान लीजिए ए और बी के बीच का डिस्टेंस, ये दो स्टेशन है। रेलगाड़ी चलती है और चलने के तीन घंटे बाद, मान लीजिए तीन घंटे बाद, तीन घंटे के बाद एक्सीडेंट यहाँ सी पर हो जाता है। जब सी पर हो जाता है तो जो उसकी ओरिजिनल स्पीड थी, देखिए तीन घंटे तक तो वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से चला और एक्सीडेंट यहाँ पर हुआ। एक्सीडेंट यहाँ पर होने के कारण जो उसकी ओरिजिनल स्पीड से अब यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में वो अपनी ओरिजिनल स्पीड का 75 परसेंट यानी कि x का 75 परसेंट, सेवेंटी फाइव को सॉल्व करेंगे तो पचास, सेवेंटी फाइव अपॉन में हंड्रेड, इसको सॉल्व करेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ। तो वो अपनी ओरिजिनल स्पीड का तीन बटा चार पर किलोमीटर आर की स्पीड से जाता है, तो उसको पहुंचने में चार घंटे का समय ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे देखिए उसको चार घंटे का ज़्यादा समय लगता है। क्वेश्चन में पूछा गया अगर यही एक्सीडेंट 150 किलोमीटर आगे हुआ होता, मान लीजिए अब एक्सीडेंट यहाँ होता डी पर, यहाँ यहाँ ना होकर अगर यहाँ होता तो 150 किलोमीटर उसने आगे बोला है, और यही एक्सीडेंट अगर 150 किलोमीटर आगे होता तो वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में उसको साढ़े तीन घंटे का समय और ज़्यादा लगता। तो हमें डिस्टेंस निकालना है कि ए से लेकर बी तक का डिस्टेंस कितना है और उसकी स्पीड कितनी है। तो सबसे पहले सवाल, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन की तरह ही है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्पीड निकाल लेते हैं। आप वही लिखेंगे ओरिजिनल स्पीड इसकी एक्स है, नई स्पीड इसकी हो जाएगी तीन बटा चार, डिस्टेंस कितना था 150, क्योंकि 150 का ही डिफरेंस आ रहा है। आप चाहे तो डायरेक्ट लिख सकते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए टाइम का फॉर्मूला लगाइए, टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितना है यहाँ पे 150।
स्पीड कितनी है इसकी, थ्री अपॉन में फोर एक्स, तो ये हो गया डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। इसके बाद माइनस, अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड से जाता तो डिस्टेंस कितना था 150 और स्पीड कितनी थी उसकी एक्स, तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। और इस कारण यहाँ टाइम का कितने का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ साढ़े तीन घंटे और यहाँ पे चार घंटे, यानी कि आधे घंटे का टाइम का डिफरेंस आ रहा है। चार घंटे और साढ़े तीन घंटे, इनमें आप अंतर कितने का आ रहा है, आधे घंटे का। तो क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन की तरह ही है। सबसे पहले आप टाइम का डिफरेंस देखिए, जब डिस्टेंस और जब एक्सीडेंट हुआ था उस समय उसकी स्पीड कितनी थी, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड माइनस, एक्सीडेंट नहीं होता तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, और इन दोनों में कितने घंटे का अंतर है, साढ़े तीन और चार, यानी कि आधे घंटे का अंतर है। आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, क्रॉस ये हो जाएगा दो सौ बटे में एक्स माइनस एक सौ पचास बटे में एक्स बराबर वन अपॉन में टू। सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पचास बटे में एक्स वन अपॉन में टू, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए यहाँ पे सौ किलोमीटर। तो स्पीड कितनी आ गई यहाँ पर, स्पीड आ गई हमारी सौ किलोमीटर पर आवर। तो रेलगाड़ी की स्पीड आ गई सौ किलोमीटर पर आवर। अब देखिए इसमें यह भी पूछा गया कि इसका डिस्टेंस कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है। तो डिस्टेंस के लिए देखिए क्या है, पहले हम अगर हमें डिस्टेंस दिखा तो डिस्टेंस पहले देखिए ए से सी तक का डिस्टेंस, ए से सी तक का डिस्टेंस और सी से बी तक का डिस्टेंस, सी से बी तक का डिस्टेंस। तो सबसे पहले देखिए डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। हमारी स्पीड आई थी हंड्रेड और टाइम कितना लगा ए से सी तक तीन घंटे का, तो स्पीड इंटू टाइम प्लस कीजिए, और सी से बी तक, जैसा कि हमने लास्ट क्वेश्चन में यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस निकाला, तो डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, एक सौ पचास का डिफरेंस है, एक सौ पचास मल्टीप्लाई, पहले कितने का टाइम ज़्यादा लगा, चार घंटे का टाइम ज़्यादा लगा, तो एक सौ पचास की चार से मल्टीप्लाई कीजिए। और अब इन दोनों का डिफरेंस, टाइम का डिफरेंस कितना था यहाँ पर, एक घंटे का, एक घंटे का टाइम का डिफरेंस निकाल लीजिए। लास्ट सेशन में भी आपको ये बताया गया था कि अगर डिफरेंस निकालना हो सी से बी तक का, तो डिफरेंस कैसे निकाला जाएगा, पहले एक सौ पचास की मल्टीप्लाई आप चार से कीजिए, चार से, और फिर टाइम का डिफरेंस निकाल लीजिए। टाइम का डिफरेंस कितना है, एक, अब इसकी मल्टीप्लाई कीजिए, ये हो जाएगा तीन सौ, टाइम का डिफरेंस है एक बटा दो, सॉरी चार घंटे और साढ़े तीन घंटे, एक बटा दो घंटे का डिफरेंस है। अब इसको सॉल्व कीजिए, छः सौ वन अपॉन में टू, आगे सॉल्व करेंगे यहाँ पे तीन सौ जमा में छः दूनी बारह, तो टोटल डिस्टेंस हमारा आ जाएगा पंद्रह सौ किलोमीटर। तो ध्यान रखिएगा डिस्टेंस कभी भी निकालना हो तो यहाँ तक का तो डिस्टेंस हमें पता था, और सी से बी तक का डिस्टेंस हमारा आ जाएगा पंद्रह सौ गुना में चार, और टाइम का डिफरेंसेस को डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है दो रेलगाड़ियाँ, इनकी स्पीड का Ratio है सात Ratio नौ, वे दोनों एक दूसरे को विपरीत दिशा से यानी कि अपोजिट डायरेक्शन से जा रहे हैं। पहली गाड़ी खंबे को चार सेकंड में और दूसरी गाड़ी उसी खंबे को छः सेकंड में क्रॉस कर जाती है। दोनों गाड़ियां एक दूसरे को कितने समय में क्रॉस कर जाएंगे? यानी क्वेश्चन ये पूछा गया कि दो रेलगाड़ियां उनकी स्पीड का Ratio दे रखा सात Ratio नौ, स्पीड का Ratio सात Ratio नौ, और पहली गाड़ी जो है एक खंबे को चार सेकंड में और दूसरी गाड़ी छः सेकंड में क्रॉस कर जाती है। तो बताइए दोनों एक दूसरे को कितने समय में क्रॉस कर जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए स्पीड का Ratio कितना है, सेवन Ratio नाइन, और टाइम का Ratio कितना होगा, चार Ratio छः। टाइम का Ratio होगा चार Ratio छः। हमें यहाँ पे टाइम निकालना है। तो देखिए टाइम निकालने के लिए हमें ये निकालना है कि कितने समय में ये एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगे, तो क्रॉसिंग टाइम निकालना है। तो सबसे पहले क्या देखिए स्पीड का Ratio और यहाँ पे टाइम का Ratio, आप इनकी मल्टीप्लाई कीजिए। सेवन की मल्टीप्लाई फोर से, सात चौक अट्ठाईस, और नौ की मल्टीप्लाई छः से, छः नहीं चौवन, अपॉन में इनकी स्पीड के Ratio को आप प्लस कर लीजिए। पहले सात की मल्टीप्लाई चार से कीजिए, सात चौक अट्ठाईस, नौ की मल्टीप्लाई छः से कीजिए, यानी कि स्पीड इंटू टाइम प्लस में स्पीड इंटू टाइम, इनको जोड़ लीजिए और स्पीड से स्पीड का जो Ratio उनको सम से इसको डिवाइड कर दीजिए, सात और नौ सोलह। अब आप इसको डिवाइड करते हैं तो अट्ठाईस और चौवन ये तो हो गया हमारे बयासी अपॉन में सोलह। इसको आप डिवाइड करेंगे ये आठ और ये इकतालीस, यानी कि टाइम हमारे पास आएगा इकतालीस अपॉन में एट सेकेंड। अब इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तो आठ पंजे चालीस, आठ एकम आठ, यह आ जाएगा फाइव एंड वन अपॉन में एट सेकेंड। तो इतने सेकेंड में रेलगाड़ियाँ एक दूसरे के क्रॉस कर जाएंगी। इसी टाइप का एक क्वेश्चन और करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है दो गाड़ियां विपरीत दिशा से अपोजिट डायरेक्शन से 64 किलोमीटर पर आवर और 96 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रहे हैं। ये गाड़ियां किसी खंबे को पाँच सेकंड और छः सेकंड में क्रॉस कर जाती हैं। तो दोनों गाड़ियां एक दूसरे को कितने समय में क्रॉस कर जाएगी। क्वेश्चन बिल्कुल सेम पहले क्वेश्चन की तरह ही है, बट इसमें स्पीड का Ratio नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे स्पीड इनमें 64 किलोमीटर और 96 किलोमीटर दे रखा है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए स्पीड का Ratio निकालिए। पहली की स्पीड है 64 और दूसरे की स्पीड है 96। आप इसको डिवाइड कर लीजिए। आप इसको बत्तीस से डिवाइड करेंगे, बत्तीस दूनी छियासठ, बत्तीस दूनी चौंसठ और बत्तीस तिया छियानवे, यानी कि इनके बीच का जो Ratio होगा दो Ratio तीन होगा इनकी स्पीड का Ratio. तो स्पीड का Ratio आ गया दो Ratio तीन और टाइम का Ratio क्या होगा पाँच Ratio छः। तो पहले के लिए पाँच और दूसरे के लिए छः। यहाँ पे हमें टाइम निकालना था कितने घंटे में एक दूसरे क्रॉस कर जाएंगे। तो सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई कीजिए, पाँच दूनी दस, छः तिया अट्ठारह, इन दोनों का आप जोड़ लीजिए, प्लस में अपॉन में स्पीड का Ratio सम कर लीजिए, दो और तीन पाँच।
वापस को सॉल्व कीजिए, टी इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा अट्ठाईस बटे में पाँच, तो उसको काटेंगे आप पाँच पंजे पच्चीस, तीन बटे में पाँच, फाइव एंड थ्री अपॉन में फाइव सेकेंड में ये एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगे। तो इस टाइप का भी, भी क्वेश्चन आए तो पहले आप टाइम स्पीड का Ratio निकाल लीजिए, टाइम का Ratio गिवन है तो एक दूसरे को कितने समय में क्रॉस कर जाएंगे, आप ये ट्रिक लगा लीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार आज की video में हमने ट्रेन से रिलेटेड कुछ एडवांस क्वेश्चनों को सॉल्व किया। नेक्स्ट video में हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आशा करता हूँ ये आपको video पसंद आई होगी। इसी प्रकार की नई video देखते रहने के लिए इस चैनल को SHARE और SUBSCRIBE कीजिए। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।